Hello everyone, welcome to GKToday. आज के इस वीडियो में हम जानेंगे क्या कारण है कि sudan के प्रधानमंत्री अब्दुल्ला हमदोक ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। sudan के प्रधानमंत्री अब्दुल्ला हमदोक ने सैन्य तख्तापलट के बाद पैदा हुए राजनीतिक गतिरोध और व्यापक लोकतंत्र समर्थन विरोध के बीच हाल ही में अपने पद से इस्तीफा देने की घोषणा कर दी। संयुक्त राष्ट्र के पूर्व अधिकारी रहे हमदोक को sudan की सत्ता हस्तांतरण सरकार में आम जन का एक चेहरा माना जाता था। आपको बता दें कि अक्टूबर 2021 में सेना द्वारा किए गए तख्ता पलट के बाद इस समझौते के तहत उन्हें उनके पद पर दोबारा नियुक्त किया गया था। उस समय वह अपने मंत्रिमंडल का गठन करने में नाकाम रहे थे और अब उनके इस्तीफे ने sudan को सुरक्षा एवं आर्थिक चुनौतियों के बीच राजनीतिक अनिश्चितता में डाल दिया है। दरअसल sudan में हाल ही में सैन्य तख्तापलट हुआ था और अब्दुल्ला हमदोक को उनके पद से हटाकर सेना ने सत्ता पर कब्जा कर लिया था। हालांकि बाद में सैन्य अधिकारी अब्दुल्ला हमदोक को प्रधानमंत्री पद पर बहाल करने पर तैयार हो गए थे। बहरहाल इस समझौते को लोकतंत्र समर्थक अधिकारियों ने खारिज कर दिया है और बदलाव के साथ पूर्ण रूप से एक अलग सरकार की मांग भी कर रहे हैं। इस तख्तापलट की पृष्ठभूमि के बारे में, sudan में 25 अक्टूबर को सैन्य तख्तापलट हुआ था। इसके बाद सरकारी अधिकारियों और नेताओं को गिरफ्तार कर लिया गया। इस सैन्य तख्तापलट के बाद राजधानी खार्तूम की सड़कों पर सुरक्षा बलों ने राष्ट्रपति भवन की ओर मार्च कर रहे प्रदर्शनकारियों पर आंसू गैस के गोले दागे थे, जो सेना की राजनीति से पूरी तरह वापसी कर रहे थे। जिसके बाद सेना ने आपातकाल की स्थिति घोषित की और नागरिक नेतृत्व को भंग कर दिया। इस तख्तापलट के खिलाफ बड़े पैमाने पर प्रदर्शन हुए, जिसमें कम से कम 40 लोग मारे गए। इसके बाद एक समझौते के अंतर्गत अब्दुल्ला की सत्ता में वापसी हुई। इस दौरान अब्दुल्ला हमदोक ने कहा था कि वे हिंसा रोकने के लिए ही इस समझौते पर राजी हुए हैं, लेकिन एक बार फिर प्रदर्शनकारियों और सुरक्षा बलों के बीच हुई हिंसा के बाद अब्दुल्ला ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया। तो आइए अब जान लेते हैं कुछ sudan के बारे में। sudan एक पूर्वोत्तर अफ्रीकी देश है। इसे 1 जनवरी 1956 को एक स्वतंत्र राज्य घोषित किया गया था। यह मध्य अफ्रीकी गणराज्य, मिस्र, चैड, इथोपिया, इरिट्रिया, दक्षिण sudan, लीबिया और लाल सागर के देशों के साथ सीमा साझा करता है।
2021 तक sudan की जनसंख्या 44.91 मिलियन थी। sudan अफ्रीका के साथ साथ अरब लीग में क्षेत्रफल के हिस्से से तीसरा सबसे बड़ा देश भी है। 2011 में दक्षिण sudan से अलग होने तक ये अफ्रीका और अरब लीग में क्षेत्रफल के हिसाब से सबसे बड़ा देश था। sudan की राजधानी खार्तूम है, जबकि ओमदुरमान सबसे अधिक आबादी वाला शहर है। तो आइए जान लेते हैं इसकी अर्थव्यवस्था के बारे में। sudan की अर्थव्यवस्था को निम्न आय के रूप में वर्णित किया जाता है। sudan की अर्थव्यवस्था लंबे समय तक अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबंधों और अलगाव के कारण तेल उत्पादन पर निर्भर करती थी। यह देश संयुक्त राष्ट्र, अफ्रीकी संघ, अरब लीग, कोमेसा, इस्लामिक सहयोग संगठन और गुट निरपेक्ष आंदोलन का भी सदस्य है। तो आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you.